कि अग्स मुझे इनके साह टायम बीटाना बूर्द अच्छा लगता है यह मेरी एक होबी कै सकते हैं मैं जब कभी भी फ्री होती हूं तो इनके साथ टाइम बिताने यहां बालकनी में आ जाती हूं बहुत सारे प्लांट्स आपने देखे हूंगे मैंने लगाए हुए हैं और कुछ ही प्लांट्स मैंने अपने स्टेर्स में भी लगाए हुए हैं या थोड़ी सी थकान मैंसोस होती है तो आप इंके साथ ताइम बिताने आजाया करिए मुझे भी बहुत अच्छा लगता है इंके साथ ताइम बिताना नमस्ते परेंग्ट वैलकम तू माइ न्यू ब्लोग्स मैं हूं अलका कैसे हैं आप मैं ठीक हूं आज मैं आपके लिए एक अपनी सेटीन न्यू वीडियो लेके आई हूं आई होप आपने मेरी फस्ट वीडियो भी एंजोई की होगी जैसा स्पोर्ट आपने मुझे फस्ट के लिए दिया प्लीज वैसा ही आप मुझे स्पोर्ट कीजिए और मुझे यादा से यादा सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए तो चलिए आज का व्लॉग शुरू करते हैं आज मैं आपको येलो-एलो सब कुछ दिखा रही हूं जैसा आपको पता है आज थस्टे है मैं पहनती हूं येलो कप्रे और जैसा आपने देखा है मैंने येलो चंदन भी लगा रखा है येलो नेल पेंट भी लगा रखा है तो आज मैं फोलो कर रही हूं येलो थेरपी आज है थरस्टे कुछ लोग इसको बीरवार भी बुलाते हैं और कुछ लोग इसको गुरवार भी बुलाते हैं तो जो आज का दिन होता है ब्रस्पती एक विशेश दिन है शास्त्रों में आज के दिन लगवान ब्रस्पती की पूजा करने का विधान बताये गया है इस दिन पिले रंग के पूल और फल औरपिफड की जाते हैं जो ब्रसपती देव होते हैं जैसे आपने नोटिस किया होगा किसी के जीवन में कोई अर्चने आ रही है या हमारा बिजनस नहीं चल रहा या हम फाइनाशली लोस में हैं या हमारे हमारी शादी में कोई अर्चने आ रही है शादी हो नहीं रही है लेट हो रही है या मैरी सलाइक में कोई अर्चने आ रही तो उन सबके लिए शास्तुरों में भगवान भरस्ते देव को खुश करने के उपाय बताई घए है transforma कерт तो पहले अगर हो इस दिन भरस्ते देव की आप आप 108 बार कीजिए टीं साड इंधी सब्सक्मने में झाया इस अफ सेसा opिए एक city मलत को आप ळार taką सकते सताकों आपके अगर हम अगर हम अगर हम भगे मान उनी पहलो है एकblem ममने को रहं आप बिश्चित रूप से हमारी लाइफ में कुछ चेंजिस मिलते हैं और आज के दिन यानि ब्रसपती के दिन श्री हरी विश्णुर जी का भी पूजन किया जाता है देखिए सबसे पहले तो मैंने बताया कि बदमान ब्रसपती देव की पूजा की जाती है उसके बाद आता है ज ग्रह को सबसे बड़ा ग्रह माना जाता है इसलिए उनको देख ग्रु ब्रसपती ग्रह भी कहा जाता है तो कहीं न कहीं ग्रह भी हमारी लाइफ से कहीं कनेक्टेड होते हैं हमारे जीवन पर परभाग डालते हैं और ग्रह भी अलग अलग तरह के होते हैं कुछ अच्छे ग अच्छा या बुरा परिणाम दोनों दे कर जाते हैं तो इसलिए अगर हमने अपनी मेरीज लाइफ को सकस्षफुल करना है हमें अपने लाइफ में सुक शान्ती चाहिए या हमारी प्र्मोशन नहीं हो रही हमें प्र्मोशन चाहिए हमें अपने अच्छे स्कूल या लेट हो रही है किसी भी कारण से आप कह सकते हैं तो अगर आपने इन सब मुसीबतों से इन सब अर्जनों से छुटकारा पाना है नीजात पाना है तो आपको श्रीहरी विष्णु जी की या देव गुरुवधस्पती जी की पूजा करने चाहिए उसके लिए कहीं लोग आज लिए पच्चे चावल होते हैं हल्दी में रंग के उन बोर पित किये जाते हैं तो इन सब बातों से क्या होगा श्रीहरी विष्णु जी तो खुश होंगे ही होंगे साथ में लक्षमी जी भी हम पर बहुत खुश होंगी क्योंकि लक्षमी जी आप सब को पता है कि धन और वेभव का प्रतीक होती हैं, तो आज का जो टाइम है, धन किसको नहीं चाहिए, वेभव किसको नहीं चाहिए, लक्जुरिस लाइफ किसको नहीं चाहिए, वेसिली सब को चाहिए, मुझे भी चाहिए, आपको भी चाहिए हो की, तो उन सब के लिए हमें क्या करना होगा, श्र चल की के पेड़ की पूजा करने का बेवी दान बताया गया है अ आप जैसे ठाकुर जी को नहां दोके वहां उनके पास दिया चलाते हैं तो एक तियां एक को केले की पेड़ की जड्में भी चाडाना होगा और उसकी जड्में जल आर्पिक करना होगा जो आपने चने की डाल राद को भी होई थी शियर इठाकुछी के चनवें अपने अरपिक किया है तो उसमें से जो कुछ बची हुई दाल होगी हो पीड पेड की जड़ में भी हम अरपिक कर सकते हैं इसके साथ साथ हम अपने नहाने के पानी में जो हम एवरीडे हम जिस वाटर से हम सनान करते हैं तो आप रोज हल्दी के पानी से सनान कीजिए जैसे मैंने भी अपने वाश्रों में एक हल्दी के छोटी से टिबी बुना के रखी हुई है तो मैं रोज नहाने से पहले एक चु नहाने के पानी में हल्दी के टुटकी डालिए उस पानी से अपस्नान कीजिए या श्री हरी विष्णुजी को जो अपिले रंग का चंदन आप लगाते हैं वही उनके चर्णों से आप चंदन लेके अपने माथे पर लगा सकते हैं जैसे आपने देखा होगा कि मैं भी उनको अर्पिक करती हूं और वही चंदन मैं थोड़ा सा अपने माथे पर लगाती हूं इसे क्या होगी जो हमारी कुंडली में गुरु ग्रह होता है जो हमारी खराब दशा में बैठे होते हैं वो कहीं न कहीं उनको बल मिलना शुरू होता है वो स्ट्रोंग होने की स्थित है और गुरु ब्रह को अपनी कुंडली में मजबूत बनाने के लिए आप एक रेमेडी और कर सकती है जैसे मैं यह दिखा रही हूं आपको यह पीली राही है यह पीली राही आपके किचन में भी जुरूर मिलती होगी तो आप नोटिस कीजिए इस पीली राही को इसकी रे हमारे घर में बरकत नहीं होती है या पैसा टिकता नहीं है या लक्षमी जी स्थिर रूप में निवास नहीं करती है या हमारे उसमें फाइनाशली हमें लोस का सामना करना पड़ता है जैसे एक जगह हम भुगतान करते हैं तो दूसरा हमारे घर में पहले से ही त्यार है कि ह तो इसके लिए यह जो राई है यह बहुत ही चमतकारिक अपना कार्य करती है इससे क्या होगा एक तो यह पीले रंकी है पीले रंकी रेमेडी से मैंने बताया कि आपको गुरुग्रव बहस्पती खुश होते हैं श्री हरी विष्णुर जी खुश होते हैं उसके साथ साथ लक में बुरौ खुराब हो रहे होते हैं या खराब होने की स्तीति में आ चोके होते हैं उनको बल देना शुरू युश करती हैं उनको मजबूत करना शुरू करती है साथी ऐसके प्रभाव से जब हम इसको पूरे घर में छिडखते हैं पूरे गर में इंदसे Understanding आप कहीं भी इ फैरती नहीं है उनको भी स्ट्रोंग करने का एक बहुत अच्छा उपायग हो सकता है इसका यूज करना बता देती हूं किस तरह से इसको यूज करेंगे थोड़े सी राई अपने हाथ में ली है अर जस्ट इतने थोड़े दाने लेके इसको अपने पूरे घर में आपने आता है तो मैंने बालकनी में भीस को छड़क दिया और एक और मैं जो आपको टोटका बताती हूं अगर आपके घर को नजर लगी हुई है किसी की आपके बच्चों पे नजर लगी हुई है आपके काम पे नजर लगी हुई है आपके घर पे नजर लगी हुई है तो उन सब को तोड़ने का भी एक उपाई सिर्फ यह राई ही है आप ऐसे ही एक चोटी सी कटोरी ले लिए जी उसमें राई ले दीजिए और जितनी मातरा में मैंने इस तरह से राई लिए है उतनी ही राई लेके अपने बच्चों के सीर से साथ बार गुमा के क्लोकवाइस भुमाना है यह हड़ लिए अफंगिना बॉर को किसी ने नाया घर बनाया तो उसके घर को बुरी नजर लिए माह पर लखष्मी स्थिरता नहीं रहती डेका कि तो वो भी घर को नजर लगने वाद लक्षन ही होते हैं उन सबसे चुट कारा पाने के लिए हम यह कर सकते हैं कि थोड़ी सी राहे लेके हम अपने पूरे घर के उपर से उसको बार दें जैसे कमरों में गए तो हमने कमरों के आगे से यूं कर दिया साथ बार उसको ऐंटी क्ल इसको भी घर के बाहर कर लेना है घर में आप पोचा बिल्कुल भी ना लगाए गुरुवार को अवोइड कर दीजिए आप मोपिंग करना या पोचा लगाना इससे जो देव गुरु ब्रस्पती जी होते हो नराज हो जाते हैं और कहीं न कहीं हो कमजोर होने की स्तीती में अपके फुंडली में खराब दशा में आ जाते हैं वो तो इसलिए आपके लिए बैनिफिशो लोगा की अगर आप अपने फुंडली में गुरु गुरुवा को मजबूत करना चाते हैं तो उसको अवरेट कीजिए जैसे कहीं लोग आपने देखा होगा कि किसी भी दिन आप कर सकते हैं और आज के इन कपड़े मदों कपड़े दोने में आपने सीठो को सेठों को शरू हो जाता है innovate पुंडली में खराब होता है तो इस विन तीन और पॉछा नहीं लगाना है अज के दिन आकू नहीं करना है या हम जो कपडे सब्स करने के लिए बार धोपी को देते हैं वो भी हम आज के दिन करेंगे तुम्हें यह सबी अपने घर में वीरवार से रिलेटीड देव गुरू ब्रस्कती से रिलेटीड या श्रीहरी पूरि वीडियो में से इस पूरे व्लाग में से कुछ भी पसंद आये कोई भी रेमेडी पसंद आये तो मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना और मेरी वीडियो कैसी लगी वो भी आप मुझे जरूर बताईए लाइक कीजिए और इसको अच्छे से अच्छे सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू आज के लिए इतना ही मिलती न्यू वीडियो के साथ थैंक यू बबाई टेक केर